यूक्रेन और रूस के बीच चौबीस फरवरी से शुरू हुई जंग पर फिलहाल ब्रेक लगता नहीं दिख रहा है। रूसी गोलीबारी से यूक्रेन के कई शहर खंडहर में तब्दील हो गए, सड़कें वीरान हैं। बम बारूद से इमारतें या तो ढह गई या फिर जमींदोज हो गई। युद्ध को शुरू हुए एक महीने से ज्यादा का वक्त बीत चुका है। खारकीव से लवीव तक रूसी सेना ने बम गोले बरसाए। बम बारूद से यूक्रेन के कई शहर लहूलुहान हो गए। लेकिन अब जो हालात बन रहे हैं वो दुनिया के लिए सही संदेश नहीं है। अभी तक जंग में रूस और यूक्रेन के नेता बयानबाजी कर रहे थे, लेकिन अब अमेरिका और रूस के बीच तू-तू मैं-मैं शुरू हो गई है। पोलैंड दौरे पर पहुंचे अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने बड़ा दावा किया। उन्होंने कहा, पुतिन जल्द ही सत्ता से बेदखल हो जाएंगे। रूस ने खुद युद्ध चुना और ये युद्ध एक दिन या एक महीने में खत्म नहीं हो सकता है। अमेरिकी राष्ट्रपति के इस बयान के बाद रूस और अमेरिका में टकराव बढ़ता नजर आ रहा है, क्योंकि रूस ने खुलकर अमेरिकी राष्ट्रपति के इस बयान का विरोध किया। रूसी राष्ट्रपति हाउस क्रेमलिन के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने कहा, यह बाइडन नहीं तय करेंगे कि पुतिन कब तक सत्ता में रहेंगे। रूस की जनता ने पुतिन को राष्ट्रपति बनाया है। बाइडन के इस बयान से रूस और अमेरिका के बीच संबंध पर और गहरा असर होगा। पुतिन पर बाइडन का बयान भले ही वक्त की मांग रहा हो, लेकिन अब व्हाइट हाउस से लेकर अमेरिका के तमाम एक्सपर्ट्स डैमेज कंट्रोल में लग गए हैं। इसी बीच अमेरिकी मीडिया ने कहा कि बाइडन के बयान से रूस और अमेरिका के संबंध खराब हो सकते हैं। जो बाइडन का पुतिन पर दिया बयान पहला और आखिरी नहीं है, बल्कि पोलैंड दौरे पर बाइडन ने पुतिन को कसाई तक कह डाला। और तो और बाइडन ने पुतिन को बड़ी चेतावनी तक दे डाली है। उन्होंने कहा है कि नाटो की सीमा में रूस एक इंच घुसने की हिमाकत न करे, नहीं तो इसका परिणाम काफी भयावह होगा।
अमेरिका और रूस के बीच जिस तरह से बयानबाजी हो रही है, उससे सवाल उठना लाजमी है कि क्या दुनिया तीसरे विश्व युद्ध की ओर बढ़ रही है? क्या जंग जल्द खत्म होने की उम्मीद नहीं है? अमेरिका और रूस के बीच जुबानी जंग में थर्ड वर्ल्ड वॉर का खतरा मंडराने लगा है, क्योंकि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने थर्ड वर्ल्ड वॉर की ओर अग्रसर दुनिया उत्तर अटलांटिक महासागर में परमाणु पनडुब्बियां उतार दी। रूसी पनडुब्बियां सोलह बैलिस्टिक मिसाइलें ले जाने में सक्षम है। ब्लैक सी से रूस ने चार कलिब्र क्रूज मिसाइल लॉन्च की। इस मिसाइल से जिटोमीर क्षेत्र में एक मिलिट्री डिपो को तबाह कर दिया। इन सब के बीच राष्ट्रपति पुतिन पहले ही न्यूक्लियर डिटरेंस फोर्सेस को अलर्ट रहने का आदेश दे चुके हैं। यानी यूक्रेन को घेरने में रूस ने पूरी ताकत लगा दी। उधर नेटो देश भी रूस की घेराबंदी करने में जुटे हुए हैं। हाल फिलहाल के आंकड़ों पर नजर डालें तो रूस से सटे इलाकों में नेटो सैनिकों की तैनाती कर दी गई है। एस्टोनिया में नौ हजार सैनिक, लातविया में नौ हजार सौ सैनिक, लिथुनिया में बीस हजार आठ सौ सैनिक, पोलैंड में एक लाख तीस हजार पांच सौ सैनिक, स्लोवाकिया में पंद्रह हजार एक सौ सैनिक, हंगरी में चौबीस हजार आठ सौ सैनिक, रोमानिया में उन्यासी हजार तीन सौ सैनिक, बुल्गारिया में छब्बीस हजार नौ सौ सैनिक तैनात हैं। उधर यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने रूस पर फिर से हमला बोला। उन्होंने कहा, तोपों से किए जा रहे हमले और हवाई बमबारी की वजह से शहर मलबे में तब्दील हो रहे हैं, आम नागरिकों की मौत हो रही है और अन्य लोग शरणस्थली की खोज में हैं, जीवित रहने के लिए भोजन और पानी की तलाश कर रहे हैं। आप हर वो चीज कर रहे हैं जिससे हमारे लोग स्वयं ही रूसी भाषा का त्याग कर देंगे, क्योंकि रूसी भाषा अब केवल आपसे, आपके द्वारा किए गए विस्फोटों और आप द्वारा की गई हत्याओं और अपराधों से जुड़ी रहेंगी। इन सब के बीच यूक्रेन का कहना है कि उनकी सेना रूसी जवानों पर भारी पड़ रही है। यूक्रेन का दावा है कि सत्ताईस मार्च तक रूस के सोलह हजार छह सौ सेना की मौत हुई।
एक सौ इक्कीस लड़ाकू विमान और एक सौ सत्ताईस हेलीकॉप्टर्स तबाह हुए। पांच सौ बयासी युद्धक टैंक और चार मोबाइल एस आर बी एम बर्बाद हुए। वह रूस ने भी दावा किया कि अब तक एक हज़ार तीन सौ इक्यावन रूसी सैनिकों ने जान गंवाई है, जिसमें छह जनरल रैंक के अधिकारी हैं। हालांकि यूक्रेन और पश्चिमी देशों के मिलिट्री इंटेलिजेंस के मुताबिक ये संख्या और अधिक है। कुल मिलाकर कहा जाए तो जंग अभी न केवल जारी रहेगी, बल्कि जिस तरह के हालात बन रहे हैं वो तीसरे विश्व युद्ध की ओर दुनिया को ले जा रही है। Bureau report, news India.